तो अभी हम ये सॉल्व करते हैं कि refraction through concave spherical surface when object is in denser medium. तो इसका सबसे पहले तो रे डायग्राम ड्रॉ करते हैं। रे डायग्राम कैसा होगा, ठीक है, तो रे डायग्राम लेते हैं और बनाते हैं ये सरफेस, ठीक है। जो एंड्स हैं इसके spherical surface के उसको मार्क कर देते हैं, इसको ए मार्क कर लेते हैं, इसको बी मार्क कर लेते हैं, ठीक है। ये डेंसर मीडियम है, तो डेंसर मीडियम जो है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आपको म्यू टू लेना है। रेयरर मीडियम जो है, रेयरर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमें म्यू वन लेना है, ठीक है। प्रिंसिपल एक्सिस ड्रॉ कर देते हैं इसकी, तो कुछ इस तरह से ये प्रिंसिपल एक्सिस आ जाएगी, ठीक है। ये प्रिंसिपल एक्सिस ड्रॉ कर दी, जो मिडिल पॉइंट है वो एक ये मिडिल पॉइंट हो जाएगा, जो पी से अपन ने रिप्रेजेंट किया हुआ है, इसको पी से डिनोट कर दिया हमने, ठीक है। ऑब्जेक्ट को प्लेस करते हैं, ये ऑब्जेक्ट प्लेस करा आपने, ऑब्जेक्ट कहाँ प्लेस किया है आपने, डेंसर मीडियम में, ठीक है। अब यहाँ से हम एक इंसिडेंट रे ड्रॉ करते हैं, तो ये आपने इंसिडेंट रे ड्रॉ करी, ये इंसिडेंट रे ड्रॉ हो गई अपनी, ठीक है। इंसिडेंट रे ड्रॉ करी, आ, ये बन गई। अब आपको नॉर्मल ड्रॉ करना है, तो नॉर्मल मैंने आपको बताया नॉर्मल कैसे, आपको अगर ज्यादा प्रॉब्लम हो तो क्या करो, जो पॉइंट ऑफ इंसिडेंस है, ये पॉइंट ऑफ इंसिडेंस है, वहां पे टेंजेंट ड्रॉ कर लो एक, और उस टेंजेंट पे आप क्या करो 90 डिग्री ड्रॉ करो, तो काफी इजीली आप नॉर्मल ड्रॉ कर पाओगे और कोई कंफ्यूजन भी नहीं होगा आपको, ठीक है। तो कुछ इस तरह से ये नॉर्मल ड्रॉ होगा, ठीक है। ये नॉर्मल ड्रॉ हुआ और ये इसको कट करेगा, यहाँ पे कट करा, तो जहां पर भी नॉर्मल कट करेगा वो सेंटर ऑफ कर्वेचर हो जाएगा, ठीक है। अब जो रे है वो कैसी आ रही है, आ, आप देखें डेंसर मीडियम से रेयरर, डेंसर से रेयरर में आ रही है, तो डेंसर से रेयरर में आ रही है तो कैसी आएगी, अवे फ्रॉम द नॉर्मल। कैसी होगी बेटा वो, अवे फ्रॉम द नॉर्मल होगी, तो इसको थोड़ा सा अवे फ्रॉम द नॉर्मल कर देते हैं, जैसे कर दी अवे फ्रॉम द नॉर्मल कर दिया आपने, ठीक है।
Yes sir.
अवे फ्रॉम द नॉर्मल कर दिया आप, ऑब्वियसली इधर तो ये इंटरसेक्ट करेगी नहीं इस एक्सिस को कहीं भी, तो इमेज फॉर्म होगी नहीं। इसको अपन क्या करते हैं, बैकवर्ड डायरेक्शन में एक्सटेंड कर देते हैं इस तरह से। तो ये आपने एक्सटेंड करा, ये इसने कट करा इसको एक्सिस को इस जगह, तो यहाँ पे इसने एक्सिस को कट करा है वहां अपनी इमेज बन जाएगी। तो ये आई जो है इमेज क्रिएट हो गई, ये आई इमेज बन गई, ठीक है। अब एंगल्स मार्क कर दें अपन, जैसे फर्स्ट ऑफ ऑल तो ध्यान रखो कि ये जो पॉइंट ऑफ इंसिडेंस है, पॉइंट ऑफ इंसिडेंस को हमने एम से मार्क करा है, ठीक है। और इसी से अपन एक नॉर्मल ड्रॉ कर देते हैं, नॉर्मल ड्रॉ करा तो ये नॉर्मल को एन से मार्क कर दिया, ओके। अब इसमें इंसिडेंट एंगल मार्क करते थे, इंसिडेंट एंगल ये रही इंसिडेंट रे, इंसिडेंट रे जो एंगल बनाएगी यहाँ पर, इंसिडेंट रे जो एंगल बना रही है नॉर्मल के साथ, तो इंसिडेंट एंगल हो गया, और ये नॉर्मल के साथ जो एंगल बन रहा है ये क्या हो गया आपका रिफ्रैक्टेड एंगल, रिफ्रैक्टेड एंगल हो गया, ठीक है।
तो रिफ्रेक्टेड एंगल आप देखें आ, अपनी नॉर्मल ये रहा, ये नॉर्मल के साथ बनाया है इसने रिफ्रेक्टेड एंगल वाला, ठीक है ना, ये रिफ्रेक्टेड एंगल है। अब जरा देखना आप, अगर ये अगर रिफ्रेक्टेड एंगल है तो इस साइड में रिफ्रेक्टेड एंगल कौन सा होगा, ये जो नॉर्मल ये रिफ्रेक्टेड रे है आपकी, ये रिफ्रेक्टेड रे है, ये नॉर्मल के साथ बना रही है, ठीक है। तो यहाँ पर ये रिफ्रेक्टेड रे को ये जो एंगल बनेगा ना, ये वाला एंगल, ये भी आर होगा, होगा नहीं होगा बोलो, आर होगा ना एंगल भी।
सर ये तो आई होना चाहिए ना, मतलब अपन नॉर्मल कैसे ले रहे हैं सर इसमें?
नॉर्मल ये रहा ना, ब्लैक वाली लाइन है ना आपकी नॉर्मल, ये लाइन है नॉर्मल, तो नॉर्मल के साथ ये बना रहा है। ये ब्लू वाली कोई तो पीछे एक्सटेंड किया ना बैक टू बैकवर्ड डायरेक्शन में, ब्लू लाइन देखो ना आप, ये जो ब्लू लाइन है ये आपके रिफ्लेक्टेड रे ही तो थी, इसको बैकवर्ड डायरेक्शन में लिया है।
हाँ हाँ सर।
तो यहाँ रिफ्लेक्टेड रे नॉर्मल के साथ जो एंगल बना रही है वही यहाँ पर भी तो रिफ्लेक्टेड रे की ये बैक ट्रेस क्या है ना आपने रिफ्लेक्टेड रे को, तो नॉर्मल के साथ वो एंगल बनाएँगे तो आर ही तो होगा ना वो, ठीक है।
सर हाँ, पर सर इसमें इंसिडेंस एंगल क्या है?
ये रहा ना इंसिडेंट रे, ये रही ग्रीन वाली, तो इंसिडेंट रे, इंसिडेंट रे, हाँ इसमें एक चीज आप ध्यान देना, इसमें एक पॉइंट आप ये इसको हटाना, इंसिडेंट एंगल जो बनेगा, इंसिडेंट एंगल आपका बनेगा ये वाला, ये जो है ये वाला इंसिडेंट एंगल है ये पूरा, ठीक है, ये इंसिडेंट एंगल है, ये रे जो नॉर्मल के साथ बनाएगी वही आएगा ना इंसिडेंट एंगल, तो ये है ना ये इंसिडेंट, हाँ नहीं सही कह, तो गलत मैंने बना दिया था।
हाँ यही कंफ्यूज हो रहा था सर मैं, यही पूछ रहा था मैं।
ये इंसिडेंट रे है, इंसिडेंट रे नॉर्मल के साथ बनाएगी तो ये इंसिडेंट एंगल होगा, और ये रिफ्लेक्टेड एंगल है ये वाला, तो ये रिफ्लेक्टेड रे नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे ये रही, तो ये नॉर्मल रिफ्लेक्टेड रे ये भी इधर बनेगा, ठीक है। तो ये मार्क हो गया। इसके बाद वही ओ के इधर इसको अपन अल्फा मार्क कर देते हैं, ये अल्फा आ जाएगा, इमेज वाला जो एंगल है वो बीटा आ जाएगा, और सेंटर ऑफ कर्वेचर वाला जो एंगल है वो गामा आ जाएगा, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो अपन को ये आई और ये सब निकालना है। जैसे अपन ले लें कि भाई इन ट्राइंगल, इन ट्राइंगल, अब ये ट्राइंगल जैसे मैं लूँ ओ एम सी, ठीक है, इन ट्राइंगल ओ एम सी, तो ओ एम सी में देखें अपन तो ये तो ठीक है, तो अल्फा आ रहा है, प्लस ये इंटीरियर एंगल जो होगा ना वो कितना जाएगा 180 डिग्री माइनस आई, है कि नहीं, 180 माइनस आई आ जाएगा, और ये प्लस गामा आ जाएगा इज इक्वल टू 180 डिग्री आ जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो अल्फा माइनस आई जो होगा आपके पास, alpha minus I plus gamma, ठीक है, यानी कि यहाँ पर मैं कह सकता हूँ कि आई जो आएगा हमारे पास, आई इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, अल्फा प्लस गामा आ जाएगा, है कि नहीं। ऐसे अपन देखें कि भाई इन ट्राइंगल, अब ये ट्राइंगल लेते हैं अपन आई एम, ठीक है, I M C, in triangle I M C, तो आई एम सी में देखो, आई एम सी में क्या होगा, बीटा हो जाएगा, बीटा प्लस बीटा प्लस ये होगा 180 माइनस 180 माइनस आर, ठीक है, तो 180 माइनस आर, ठीक है, और plus gamma is equal to 180 degree हो जाएगा ये। तो इससे कैंसिल करना 180 180, ठीक है, तो आर इज इक्वल टू आपके पास आ जाएगा, आर इज इक्वल टू आ जाएगा बीटा प्लस गामा। ये आपके पास एक इक्वेशन ये आ गई और सेकंड इक्वेशन ये।
सर एक बार ये ट्रायंगल वापस दिखा के बता दोगे क्या?
कौन सा वाला, फर्स्ट वाला सेकंड वाला?
वो मतलब मैंने दोनों ही ध्यान नहीं।
फर्स्ट वाला कि सेकंड वाला, दोनों नहीं देखे। एक तो ये रहा ना ओ एम सी, ओ एम सी, तो इसमें ये अल्फा और गामा तो है ही सही, ये अंदर वाला कितना बनेगा, अंदर वाला 180 माइनस आई बनेगा ना, ये ओ एम सी में 180 माइनस आई होगा।
हाँ हाँ सर, यस सर। अल्फा हो गया, गामा हो गया, वन एटी माइनस हाँ। हाँ सॉरी, हाँ हाँ yes sir.
और फिर इसे ही आई एम सी लोगे तो आई एम सी में बीटा गामा और ये अंदर वाला, ये अंदर वाला कितना बनेगा, 180 माइनस आर बनेगा, ठीक है, समझ में आया?
बीटा प्लस गामा प्लस one eighty minus R. हाँ सर हो गया।
तो इधर से ले लो, इधर से ले लो, एक ही बात, दोनों साइड से आ रहा है तो, है ना। तो वही सेम स्टेप से है ना। अब मैं देखो आप, अब जैसे अपन ले लेते हैं कि इन ट्राइंगल, अब जैसे अपन ट्राइंगल ले लेते हैं, इन ट्राइंगल, हाँ, ये ट्राइंगल लेता हूँ मैं ओ एम एन, ठीक है, ट्राइंगल ये लिया अपन ने ओ एम एन, तो ओ एम एन में देखो आप जो टेन अल्फा हुआ तो tan alpha is equal to M N divide by O N हो जाएगा, M N divide by O N हो जाएगा। फिर वही स्मॉल है तो अल्फा इज इक्वल टू क्या कर दोगे, M N divide by O P कर दोगे, ऐसे तो ये आ जाएगा। फिर नेक्स्ट लेते हैं अपन ट्राइंगल आई एम एन, ठीक है, ट्राइंगल लेते हैं आई एम एन। अब आई एम एन में जो होगा वो क्या होगा, टेन बीटा होगा, तो tan beta is equal to क्या हो जाएगा, M N divide by I N, ठीक है। फिर वही स्मॉल एंगल है तो बीटा इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, M N divide by I P हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट लेते हैं ट्राइंगल, ये लेते हैं सी एम एन, सी एम एन, ठीक है। सी एम एन में देखो टेन गामा है, तो tan gamma is equal to कितना हो जाएगा, M N, M N divide by C N हो जाएगा, ठीक है। इसी को अपन क्या कर देंगे, gamma is equal to M N divide by C P हो जाएगा। आया समझ में यहाँ तक, ठीक है। फिर क्या लगा देंगे, स्नेल्स लॉ लगा देते हैं। फिर क्या करते हैं, स्नेल्स लॉ लगा देते हैं इसमें, तो बाय स्नेल्स लॉ कर देते हैं, बाय स्नेल्स लॉ, तो बाय स्नेल्स लॉ, स्नेल्स लॉ लगा दो, sine I by sine R, तो sine I by sine R, ठीक है। आपका जो जा रहा है रे कैसे 2 से 1 में जा रही है, तो ये mu one by mu two आ जाएगा, ठीक है, mu one by mu two आ जाएगा। फिर वही स्मॉल एंगल है तो आई डिवाइड बाय आर जो होगा वो mu one divide by mu two हो जाएगा, है ना। इसी को आगे सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा I mu two divide by R mu one आ जाएगा, ठीक है। म्यू टू कर दो, आई की वैल्यू देखो, आई कितना है, अल्फा प्लस गामा, <clears throat> और अल्फा कितना है आपका, M N divide by, M N divide by O P, ठीक है। ये अल्फा हो गया, Alpha plus gamma, gamma कितना है, एम एन
Yes sir.
M N divide by plus में है ना, तो प्लस का आ जाएगा, फिर ये एम एन आ जाएगा, और गामा की वैल्यू कितनी है बेटा, गामा की value C P M N divide by C P. Now यहाँ पर ये म्यू वन कर दो, म्यू वन, फिर आर देखो बीटा प्लस अल्फा, बीटा कितना है M N, M N divide by I P, ठीक है, M N divide by I P plus beta plus gamma ही करना है, गामा क्या है M N divide by C P, तो M N divide by C P कर दो, ठीक है।
M N by C P.
वही देखो M N M N cancel हो जाएंगे सब में, ये एम एन कट गए सारे, ये म्यू टू आ जाएगा, यहाँ पे म्यू टू आ गया one upon O P, O P देखो ये रहा ओ पी, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है तो ओ पी, ये पी वाला पॉइंट है, ओ पी ऑब्जेक्ट डिस्टेंस क्या माइनस यू आएगी, तो ये माइनस यू आ गई, plus one upon C P, C P देख लो सी कहाँ आ रहा है, ये रहा सी, तो ये तो प्लस में आएगी तो प्लस ये आर आ जाएगा यहाँ पे, इज इक्वल टू यहाँ पे म्यू वन आ जाएगा one upon I P, I P minus का भी आ जाएगा प्लस ये वन अपॉन आर हो जाएगा, ठीक है।
M N cut गए सारे।
अब इसको सॉल्व करें अपन तो देखो ये जो है यहाँ पर आ, ये आ रहा है अपने पास mu two divide by R, ठीक है, mu two divide by R हो गया, minus minus mu two divide by U हो गया, है ना, ये minus mu one divide by V हो गया, ठीक है, और ये plus mu one divide by R हो गया। अब बस इनको अरेंज करना है आपको, तो mu one divide by V को इस तरफ ले आऊँ मैं, लेफ्ट साइड लेके आता हूँ, तो mu one divide by V minus mu two divide by U, ठीक है ना, सही है। और आपका ये तो हो गया, अब इसको इस साइड ले आते हैं तो हाँ, तो mu one by R minus mu two by R आ जाएगा, यानी कि हाँ, और अगर आप इसको और ज़्यादा लिखना चाहो तो अपन ये कर सकते हैं कि mu one by V minus mu two by U is equal to one upon R mu one minus mu two, ठीक है, ये आपका एक्सप्रेशन आ जाएगा, ठीक है।
Mu one by R minus mu two by R. आ गया सर वही।
तो ये आपका फाइनल एक्सप्रेशन मिल जाएगा इस तरीके से आपको।